हे दोस्तों तो फाइनली यहाँ पे शाओमी ने अपने मी 10 को इंडिया में आज लाँच कर दिया जो कि 108 मेगापिक्सल वाले सेंसर के साथ आता है यह स्मार्टफोन स्पेशली कंपीट करेगा वन प्लस एट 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 प्रो से तो आज की इस वीडियो में मी 10 से जुड़ी आ आज की इस वीडियो को तो शुरुवात करेंगी मी 10 की डिस्प्ले से तो यहाँ पे आपको 6.67 इच की एमुलर डिस्प्ले देखने हो मिलते है भी 90 हर्ट रिफ्रेशरे रेट के साथ और यही नहीं यहाँ पे आपको 180 हर्ट टच सेंप्लिंग रेट भी देखने को मिल जात यहाँ पे आपको स्नेप्रेंगे री यहाँ अपको स्नेप्रेंगे रेट वाला प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा जहती है उसके मेन आपको एप्लेंटिंग फीचर की तरफ वह है इसका camera Mi 10 में आपको 4 cameras देखने को मिलेगे जिसका main sensor 108 megapixel का होगा जहाँ पे आपको F1.7 का aperture देखने को मिलने वाला 13 megapixel अल्टरा वाड एंगल लेंस होगा यहाँ पे आपको F2.4 का aperture देखने को मिलेगा 2 megapixel micro lens होगा और 2 megapixel dash sensor होने वाला है और वहीं आपको front side पे 20 megapixel की selfie देखने को मिलेगी with F2 aperture जिससे आप Full HD वीडियो रिकोर्ड कर पाएंगे 30 fps तक तो all over जो cameras है यहाँ पे एकदम कमाल के cameras देखने को मिलने वाला है इस smartphone आपको 12 GB तक की RAM देखने को मिलेगी यह से latest DDR5 होने वाली है यहाँ पे आपको UFS 3 का support देखने को मिल जाएगा 256 GB तक storage होने वाली है और यहीं नहीं आपको 4780 mh की battery देखने को मिलेगी जो की 30 watt fast charging, 30 watt wireless charging and 5 watt reverse charging को support करेगी तो मैं आपको बहुर रहाँ की जो यह smartphone एकदम features से भरा हुआ है Mi 10 में आपको in display finger scanner, Android 10, Bluetooth 5.1 ऐसे सभी common features देखने को मिल जाएगे बट यहाँ पे आपको 3.5M jack देखने को नहीं मिलने वाला जो की आज कल हमें flexi smartphone में देखने को नहीं मलता है तो बात करें आप pricing की तो मैं honestly बोलता हूँ कि जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो यह smartphone अभी launch नहीं हुआ है यह मैं वीडियो एकदम सुबह सुबह बना रहा हूँ 6 बजरे अभी तो अभी यह smartphone launch नहीं हुआ है बट आपको इसकी pricing description और comment box में देखने को मिल जाएगी आप जाकर देख सकते हैं अगर मैं अपने opinion की बात करूँ I think यह around 40,000 के आसपास launch हो सकता है तो यही सब कुछ आपको Mi 10 में देखने को मिल जाएगा आप मुझे comment box में बताना कि आप OnePlus 8 Pro या फिर Mi 10 इन दोनों smartphone में से कौन सा smartphone लेना पसंद करेंगे और क्यूं comment box में जरूर बताना तो आज की वीडियो को यहीं end करते है अगर आपको वीडियो किसी भी रीजन से अच्छी लेगा तो यार वीडियो को like जरूर करना अंदर से motivation जाकता है एकदम खतरनाक वाली तो वीडियो को like करके जाना तो thank you for watching this video keep loving creative tech see you the next video तब तक लिए बवाए जैहिन वंदे मात्रम बवाए